हलो स्टूडेंट्स अपन इलक्ट्रो केमेस्ट्री फर्स्ट बीसी पार्ट सेकेंड जो अपने फॉर्थ उनिट उसकी स्टेडी कर रहे थे लास्ट लेक्षें में अपने देखा था कि जो आरहीनियस का इलक्ट्रोलाइटिक डिसोशेशन का जो सिद्धान था उसके बारे मे अपन डिग्री ओफ आयनिजेशन की फॉर्म में लगाते हैं तो वो आते हैं अपना सी अलफा स्वार उपन वन माहिनस अलफा और इसके द्वारा अपन किसी भी वी किलक्ट्रोलाइट्स के लिए अलफा का फॉर्मूलर डिराइव करते हैं इसके कुछ और भी पोस्ट्यू और पॉस्ट्यूलेट्स थे इनके बारे में अपने स्टेडी की थी आज अपन देखेंगे इस आरहीनिय सिध्धान्त की कुछ लिमिटेशन है यह जो सिध्धान्त है वो कुछ दूरबर विद्धू तबकट्यों पे ही लागू होता है प्रबल विद्धू तबकट्यों उ उनकी चालकता की, उनकी जो चालकता है, उसके द्वारापन 살फा का मांन कैल्कुलेट करते हैं। ही चेंज होता है इससे यह ऐसा लगता है कि जो आयनिक equilibrium है वो exist होगा भी या नहीं होगा क्योंकि equilibrium position के उपर तो के equilibrium का मन constant होता है तो यहाँ पर यह एक limitation ही है सिर्दान्त की कि जो strong electrolytes है उसके लिए यह fulfill नहीं होता थर्ड वन है कि जो विदू थबगटे हैं वो generally ionize होते हैं डिसोसियेट होते हैं तो इस जो process है उसमें या तो heat का release होना चाहिए या फिर heat का absorption होना चाहिए नहीं होना चाहिए लेकिन वास्तों में ऐसा नहीं होता इसके अंदर कुछ मात्रा में heat release या absorb होती है एक था कि जो ब्रेग ने NaCl की crystal structure की जब steady की थी तो उसने बताया था कि NaCl solid state के अंदर भी ionic होता है विलियन state में तो ionic compound है यह तो ionic हो गई लेकिन solid state में भी यह ionic होता है उसके बाद जब आरेनियस ने यह माना कि जो Na plus और Cl minus से मिलके NaCl अनू बनता है तो यह कैसे प्रूफ करोगे कि आप तो कह रहे हो एक तरब की solid state में तो यह है यह ionic और एक यह सिद्धान यह कह रहा है कि यह जो Na plus से Cl minus मिलके NaCl का बनना है यह एक reversible process है तो इन दोनों में controversy आ जाती है तो यह भी एक इसकी limitation थी एक था कि जैसे जैसे आपन किसी भी विद्धूत अपगट्टे के dilution करते हैं यानि उसकी तनूता भढ़ाते हैं उसकी concentration को कम करते हैं तो उसकी equivalent conductance है वो बढ़ती है और विद्धूत अपगट्टे के लिए अपन इसको easily समझ भी सकते हैं कि जैसे ही अपने दूर्बल विद्धूत अपगट्टे हैं उसको यदि अपनने solid state में ही पूर्णत है आयनित रहते हैं तो इसके लिए अपन ये कैसे समझाएंगे कि इनकी भी तनूता बढ़ने पर विद्धूत अपको इनकी जो strong electrolytes हैं इनकी अपन equivalent को कैसे बढ़ा हुआ मानते हैं इसके अपन को explanation यहां नहीं दे सकते तो यह जो औरहाल सिद्धान्त ह है यह केवल weak electrolytes के लिए ही लागू होता है strong electrolytes पे लागू नहीं होता है इसके आगे जो आरहिनियस है उसने इस electrolytes को दो भागों में divide किया एक था weak electrolytes और एक था strong electrolytes तो आरहिनियस नहीं बताया कि जो weak electrolytes होते है वे वे electrolytes होते हैं जिनके अंदर dissociation degree of dissociation कमान बहुत ही कम होता है इसके कुछ example दिये गए जैसे acetic acid है ammonium hydroxide है यह जो weak electrolytes है इनका aqueous solution है इसमें iron ionization या iron कम होता है जिसके कारण इनमें जो प्रभावी effective ions है उनकी संक्या भी क्या होगी कम होगी और इसी कारण इनकी conductance भी क्या होती है कम होती है जबकि जो इनके concentrate solution है उसके अंदर इनकी तुल्यांग की चालकता है वो बहुत ही क कम होती है और जैसे जैसे अपन इस solution को dilute करेंगे तो इनकी तुल्यांग की चालकता का मान तेजी से इंक्रीज होता है लेकिन यह highly जो इनकी highest होती है उस अवस्ता तक नहीं पहुच पाता है यानि कि अगर यह complete ionic मानने अपन कि विद्दू तब करते हैं complete ionic है या strong है तो उनकी जो equivalent conductance होगी उनके मान से इनकी equivalent conductance के मान हमेशा कम ही होंगे यानि यह पूंट आइनि का वस्ता में नहीं होते हैं और इनकी में generally जो organic acid और base होते हैं वो आते हैं यसी यह organic acid है यह organic base है उसके पास second था कि strong electrolytes कों से होते हैं तो strong electrolytes वे होते हैं जिने complete ionize माने या dissociate मान इसके लिए NaCl, NaOH, HCl आदी बताएगे यह जो strong electrolytes होते हैं यह aqueous solution में complete ionize होते हैं एक्वस solution में इनकी जो ionization की degree of ionization है उसका मान जादा होता है इसी के कारण इनके सांदर billion में भी इनकी तुल्यां की चालकता अत्यदिक होती है और जैसे ही अपन इनकी concentrate solution की यह दि तनूता बढ़ाएंगे तो इनकी conductance में कोई vicious change नहीं होगा क्योंकि इनकी तो पहले से ही complete ionize मानने के कारण conductance अत्यदिक होती है तो इसमें ज्यादा कोई change नहीं होगा इनके लिए जो अपने खनीज अमल है शार धातू शार यह मर्दा धातू के जो hydroxide है वो अपन example मानते हैं इनके ग्राफ के द्वारा भी समझाए गया है यह ग्राफ तुल्यां की चालकता और तनूता के बीच में जो दूर्भल विद्धू तपगटे हैं इनकी तुल्यां की चालकता हमेशा प्रबल विद्धू तपगटें से कम ही होगी और जैसे जैसे अपने इनकी तनूता बढ़ाते हैं तुल्यां की चालकता का मान बढ़ता जाता है और एक maximum stage पे constant हो जाता है लेकिन यह हमेशा प् प्रद्धियों के constant हो जाएगी और यह हमेशा दुर्बल वेदुद अपगट्यों से उपपर होगी यानि इनकी equivalent इंडेक्टेंस जादा होगी इसके बाद आया था ओस्ट्वाल्ड तो इसने ओस्ट्वाल्ड ने अपना और इस अंच को उन्होंने क्या कहा degree of ionization या degree of dissociation तो इसे एक definition दी गई कि किसी विद्धुद अपगट्या के एक मोल का वह है अंच जो आयनिक अवस्ता में रहता है उसके वियोजन की मात्रा कहलाता है यह जो वियोजन की मात्रा है यह प्रबल विद्धुद अपगट्या के यह जो एलफा है इसकी वियोजन होती है अपने अलफा से दिनोट करते हैं लेकिन जो विक लक्ट्रोलाइट्स है इसके लिए एलफा का मान बेक से बहुत ही कम होता है क्योंकि यह complete ionize नहीं होते हैं इसके बाद और जो अपना नियम दिया वो यह कहा कि जो वीक लक्ट्रोल इसके अपने जब आरहीनियस थोरी पड़ी तब भी अपने एक यह वाला expression निकाला था जिसे अपने खाता कि यही ऑस्ट्रोल का dilution लो है यहाँ पर अपन वापस से उसी ही निकालेंगे देखें मैं दिखाती हूं आपको यह जो अपना कल का lecture था उसमें देखाता अपने आरहीनियस थोरी इसके first postulate में भी अपने इसी तरह से एक expression निकाला था जो degree of ionization और constant के बीच में था कि यही अपन यहाँ निकालेंगे जिसे अपने ओस्ट्रोल का dilution लगा तो एक अपन वीग एसी लेते हैं हे और इसके dissociation या ionization को इस तरह से शो करते हैं H plus plus A minus initial stage में अपन इसके concentration 1 मानते हैं जब इसका ionization नहीं हुआता है यानि यह 0-0 थे अब माना कि equilibrium पे इनका ionization alpha हो रहा है तो alpha H plus बन गया alpha A minus बन गया और यह alpha इसकी जो initial concentration था उसमें से कम हो गया इस पे अपन द्रवे अनुपातित की रियानी हम लगाएंगे तो कीसी जो अपना equilibrium constant है वो आएगा concentration of product H plus और A minus upon concentration of reactant जो की HA है माना कि इस पूरे जो विलियन था उसका volume है अपने पास V तो अपन इस volume के द्वारें की concentration निकालेंगे तो concentration of HA होगी वो होगी 1-alpha upon V H plus होगी alpha upon V और A minus होगी alpha upon V इन तीनों value को अपन equation एक में put करेंगे V से V cancel हो जाएगा तो अपने पास आगया के C equal to alpha square upon 1-alpha into V इसे अपन alpha square C upon 1-alpha भी लिख सकते हैं क्योंकि जो V है वो inversely proportional होता है C के तो यहाँ पे मैंने जहाँ V था वहाँ 1 upon C रग दिया यह जो अपनी equation है यही अपना क्या है ओस्टवार dilution law लेकिन जो V के लक्टोलाइट्स है उनके लिए अपने कहा था कि degree of ionization या फिर degree of dissociation का मान एक से बहुत ही कम होता है तो अपन 1-alpha को क्या करेंगे 1 के equal रग देंगे तो यह जो अपनी equation थी इसमें अपन यहाँ नीचे 1 कर देंगे तो के सी इक्वल टो अलफा स्कार सी यहाँ से अलफा अपन निकाल लेंगे यह जो equation है यही अपनी क्या है ओस्टवार्ड डायलूशन equation कहलाती है alpha है degree of ionization के है अपना ionization constant या dissociation constant यदि अपन यह माने कि alpha less than less than 1 नहीं है यानि इसकी कुछ value है तो अपना यह जो समीकरन था अपन इसी का huge करते है और इससे अपन एक binomial equation निकालते है जो अपने पास यहाँ आती है जब अपन इसे solve करेंगे kc को 1-alpha से multiply करेंगे equal to alpha square c रखेंगे तो अपने पास यह alpha में एक binomial equation आएगी और इससे अपन solve करके alpha की value calculate करते है यह तो था एक simple acid यह लिए अब यदि मान ले कि एक विदूत अपगटे है जिसके अंदर number of ions change हो रहे है तो यह है एक ax और by इसका dissociation देखेंगे तो ax है तो यह जाएगा x a plus y plus x y b plus x sorry यहाँ पर एक जगे minus sign आएगा एक जगे plus आएगा यहाँ plus है और यहाँ minus आएगा तो रसे यहाँ change करिएगा यह यहाँ पर plus आएगा तो यहाँ minus आएगा जो first अपन लिखते हैं जैसे h a में था h plus तो यह अपना y plus रहेगा और यह x minus रहेगा initial concentration c मानेंगे इनकी 00 मानेंगे at equilibrium position पर यदि यह alpha बन रहे है और अपने initial concentration c मानी है इसके x mole बन रहे है तो यह हो जाएगा c alpha x यह c थी initial concentration का part जो आइनेज हो रहा है यानी c alpha यह x इसके number of moles है तो यह x आ गया इसी थरह यहाँ आ जाएगा c alpha into y यह जो c alpha कम हुआ है यह यहाँ पन c minus c alpha करेंगे c को मन आ गया तो यह हो गया 1 minus alpha इन तीनों values को अपन यहाँ के c में पूट करेंगे concentration of product upon concentration of reactant यह जो number of moles होते है यह अपनी द्रव्य अनुपातित की रियानिया में पावर में चले जाते है तो c equal to product की concentration जिसमें यहाँ आएगी a की concentration इसकी पावर लगेगी यह x इसी तरह यहाँ आ जाएगी इस b x minus की concentration और इसकी पावर लगेगी यह y upon reactant की concentration अब अपन इसे solve करेंगे तो अपने पास यह expression आ जाएगा यह generally अपन अदर सभी electrolytes के उपर लागू कर सकते हैं जिसके अंदर number of ions या number of moles change होंगे अब यहाँ अगर अपन इसमें weak electrolytes के लिए 1 minus alpha को या alpha को 1 minus alpha को 1 की equal इसका मतलब alpha को less less than 1 रखेंगे तो अपने पास यह equation आ जाएगी kc equal to c x plus y minus 1 x की power x y की power y और alpha की power x plus y तो यह equation भी एक generalized form है इसी austral dilution लाकी तो यह है austral तनूता नियम का एक व्यापक ग्रूप है यह यहाँ पर अपना austral dilution लाग हो गया इससे पहले जब आरही निये slow देखा था तब भी अपने यहाँ तक यह expression निकाला था यह एक journal electrolytes के लिए दर्शाया गया है जिसमें number of moles changed है आगे की lecture में अपने इस austral dilution लाग की कुछ limitations कुछ applications देखेंगे ओके thank you